किस तरह की जुबान है यह आप बिना बताए बिना प्रायोजित कारेक्रम के पाकिस्तान चले जाते हैं वहां सुरक्षित महसूस करते हैं अपने ही देश के पंजाब में आपको अपने ही देश के नागरिकों से आप को ऐसी क्या घबरहाट है नफरत है कि आप इस तरह के शब्द इस्तेमाल करेंगे एक पूरे प्रवेश के लिए साथियों तथ्य यह भी है और इन तथ्यों से कोई नावाकिफ नहीं है खास तौर पर प्रधान मंत्री कि किसान कुछ मांगों को लेकर दुखी हैं व्यथित हैं परेशान हैं तथ्य यह भी है कि आपके ग्रह राज्य मंत्री तेनी सहाब आज भी आपके ग्रह राज्य मंत्री बने हुए हैं तीन दिन हो गए हैं चार्ड शीट में उनके पुत्र का नाम आये हुए आपने एक्शन नहीं लिया तथ्य यह भी है कि 700 मृत किसान मुआवजे के लिए उनके परिवार आज भी प्रतीक्षा रथ हैं आपन को पूरे एक प्रदेश को पूरे एक पंजाबियत को पूरी संस्कृति को बदनाम कर देंगे कि मैं कुछ और उधारन आपके सामने रखना चाहता हूं तारीखों के साथ 22 सितंबर 2017 बड़ा ध्यान से सुनिएगा लंका गेट नामक इलाका है वारण असी में प्रधान मंत्री की के लोगसभाग छेतर के दौरे पर थे 22 सितंबर 2017 लंका गेट पर बनारस हिंदू विश्विध्याले की कुछ चात्राएं 500 के लगभग चात्राएं यौन उत्पीडन के खिलाफ प्रदर्शन करने आ गई प्रधान मंत्री जी को वहीं से गुजरना था पुलीस के आला अधिकारी गए मनाने की चेश्टा की वो नहीं हटी वो नारेवाजी कर रही थी वो अपना विरोध व्यक्त कर रही थी उनका अधिकार था लोगतांत्री का अधिकार था किया आपने सुना कि प्रधान मंतरी वारणसी एयर पॉट पर जाते वे मुख्य मंतरी आदित्यनाथ के नाम पर ये संदेश दिये कि थैंक यू आदित्यनाथ जी मैं जिन्दा वारणसी एयर पोट पर लोटाया हूँ सुना आपने उधारन नमबर दो 15 सितंबर 2018 स्वच्छता श्रमदान के कारिकरम में प्रधान मंत्री का काफिला पहाड़ गन जाते हुए दिल्ली की ट्राफिक जाम में फस गया बीजेपी के ट्विटर हैंडल पे तारीफ की गई कि देखे कि कितना आम आदमी कितने प्रधान मंत्री जी भी रुके वे लाल बत्ती पर यह ट्राफिक जान में क्या आपने सुना कि संदेश दिया हो अर्विंद केजरीवाल को कि अर्विंद जी थैंक्यू मैं सकुषल साथ लोग कल्यान मार्क पर जिन्दा लौट आया हूँ नहीं सुना मैं आपको एक उधारन और देता हूँ मेजेंटा लाइन गौतम बुद्ध नगर तारीख थी 25 दिसंबर 2017 उसके उधगाटन पर प्रधान मंत्री जी जा रहे थे वहां कहीं रास्ता भटक गए कुछ मिंटों का विलम हुआ एक छोटा अधिकारी पुलीस का सस्पेंड हुआ क्या आपने सुना क्या आदित्तिनाज जी धन्यवाद थैंक्यू मैं जिन्दा लौट आया हूँ यह शब्द शोभा देतें हैं प्रधान मंत्री को तो जहां जहां आपके अपनों की सरकार है या आपकी अपनी सरकार है वहां आपकी जान को कोई खतरा नहीं है वहां आप बरदार्श कर लेते हो ट्राफिक जाम में फसना और अपनी तारीफ और करवा लेते हो जो अपना आपका लोग सबाग छेतर है वहां प्रदर्शन आपके खिलाफ हो रहा था आपने तब नहीं कहा आपकी जान को खत्रा है पंजाब से आपको क्या नफरत है एक उधारन और देता हूं यह साबित करन मंतरी डॉक्टर मर्मोहन सिंग देश के पूर्व सेनाद्यक्ष दीपक कपूर जनरल दीपक कपूर देश के पूर्व उप्राज्य पति हामिद अंसारी के विरुध गुजरात के चुनाव प्रचार में प्रदान मंतरी ने क्या कहा था कि पाकिस्तान के साथ मिलकर मेरे खि पीछ नहीं रहे हैं उन्होंने लोकसभा में राजसभा में खड़े होकर संसद में माफी मांगी खेद व्यक्त किया प्रधान मंत्री की इस बद्जुबानी पर आप चुनाव जहां हो रहा है आप किस तर्फ पर उतर कर राजनीति करना चाहते हैं हमें इस बात का जवाब दीजिए जहां आपको देश की छवी की चिंता नहीं है देश की संस्थानों की चवी की चिंता नहीं है अरे प्रधान मंत्री आप भारती जन्ता पार्टी के नहीं हैं हम सब के प्रधानमंत्री है आपकी जान की कीमत इस देश का बच्चा बच्चा जानता है हुआ और आप उस राजजी का उस पंजाबियत का अपमान कर रहे हैं अरे जितने तिरंगे आपने और आपकी पाटी ने और संग ने जिन्दगी में नहीं फेरा होंगे उतने तिरंगे हमारे पंजाब के सपूतों की लाश पर लपेटे जाते हैं शरम आनी चाहिए आपको उस पंजाब का अपमान करने वो जवान हो वो किसान हो उसने इस देश का नाम रोशन किया है पंजाब ने और मैं तीन करोड पंजाबियों की तरफ से नहीं बोल रहा हूं मैं पूरे विश्व के पंजाबियों की तरफ से बोल रहा हूं कि आज हमारा सर प्रधान मंत्री जी ने जुका दी इस तरह का अप की रैली में भीड़ नहीं आई क्योंकि किसान आपसे नाराज हैं कि 1982 में इंद्रा जी प्रधान मंत्री थी उत्तर प्रदेश गई रास्ते में उनका काफिला बेरोजगार नौजवानों ने रोका मुख्य मंत्री नाराइंदत्य तिवारी जी थे रुकी ग्यापन लिया उनको गवर्नर हाउज में बुलाया उनसे चर्चा की और खुशी खुशी वो चले गए असी के ही दशक में मैं उदेपूर में था पड़ता था राजीव गांधी आये थे गांधी ग्राउंड में भाशन दे रहे थे अचानक सभास्थल में छात्रों ने नारे बाजी शुरू कर दी उनके खिलाफ उन्होंने वहीं माइक से उनसे समवार शुरू कर दिया फिर सर पत्ती है प्रदर्शनकारियों से मिलने में आपकी इच्छा हम आपको उसमें नहीं बोलना चाहते हैं आपका अपना शैली है आपकी नहीं आप विश्वास रखते लोग तंत्र में मान लेते हैं आप 15 मिनिट तो देंगे स्थानिय पुलीस को रास्ता साफ कर देंगे आपको नहीं मालूम था कि पूरे प्रदेश में बड़ी मुश्किल से किसानों को हटाया जा रहा था मनाया जा रहा था मुख्यमंत्री द्वारा क्या चाते थे आप उन पर गोली चला देते आपने तो कीले बिछा दी थी नहीं सडकों पर क्या चाते थे आप आप नहीं मिलना चाते थे मत मिलिये 15 मिनिट दे देते साफ हो जाता चले जाते तीसरी 24 थी आपके पास कि आप कोई और रास्ता ले लेते आपने क्या चुना पूरे पंजाब को पूरी पंजाबियत को सब को बदनाम करना अरे मेरे खिलाफ साजिश होगे अरे मेरे खिलाफ साजिश होगे शरम आनी चाहिए इस तरह की भाषा बोलते हुए एक-एक पंजाबी अपनी जान पर खेल के रक्षा कर सकता है अपने प्रधान मंत्री की वो किसी पार्टी का हो प्रधान मंत्री कोई फरक नहीं पड़ता है बड़ा दुख होता है कि आज इस तरहें का विवाद देश का प्रधान मंत्री पैदा कर रहा हो सिर्फ इसलिए कुर्सी की लड़ाई हो खाली कुर्सी की लड़ाई हो या जिस कुर्सी पर बैठें उसकी लड़ाई हो हमें उसमें कोई मतलब नहीं आप कुर्सियां नहीं भर पा रहे आप समय चाहते थे जो भी चाहते थे कि कुर्सियां भर जाएं नहीं भर पाए तो आप आप इस तरह से हलकी राजनिती पोता राएंगे अच्छी बात नहीं। Friends, in the last, over the last 24 hours, there is, there have been some attempts, unfortunately by the Prime Minister of India and the ruling party and some of their friends in the media, to create